हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Defence Guru G. आप इससे पहले मैं बहुत सारी वीडियोस अपलोड करवा चुका हूं आपके लिए। मैं आशा करता हूं आप पूरी वीडियोस का फायदा उठा रहे होंगे, ठीक है भाई। जब फ्री में चीज़ें मिलती हैं तो उसका बेनिफिट अगर कोई ना उठाए तो उससे बड़ा बेवकूफ़ कौन, ठीक है। बट मैं जानता हूं आप सभी को, आप सभी सिलेक्शन लाने वाले हो और आप सभी के सारे सारे के सारे जो है वो सिलेक्टेड होने वाले हो, हर हालात में सिलेक्टेड होने वाले हो, है ना। चलो आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं आप जो चैनल है उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आप अंत में वीडियो आपको अच्छी लगती है तो उसे लाइक ज़रूर करें, ठीक है। किसी तरह की कोई दिक्कत है, कोई कुछ क्वेरी है आपकी, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं। Telegram channel को ज्वाइन कर लो, ठीक है, ताकि जो आपको डे टू डे की अपडेट्स है वो मिलती रहे और आपको पता चलता रहे कि क्या नया है क्या पुराना है, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको हर वीडियो में बताता रहता हूँ, तो अब भी आप ये चीज़ें अपने बांध लो, अपनी गांठ बांध लो। क्या कर लो, अपनी गांठ बांध लो, यानी अपने दिमाग में उसको स्टोर कर लो, ठीक है। चलो आज के जो लेक्चर्स होंगे बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। प्रीपोजिशन हम लोग शुरू कर देंगे ग्रामर लेक्चर में। प्रीपोजिशन को मैंने इसलिए उठाया है क्योंकि मैंने जो भी टॉपिक अब तक उठाया, आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, मैंने वो टॉपिक उठाए हैं जो एक्चुअली एग्जाम में पहले पूछे जाते हैं, जिनको प्राथमिकता दी जाती है, ठीक है। तो मैंने उन टॉपिक्स को पहले उठाया है जो क्लॉज टेस्ट में, स्पॉटिंग द एरर्स में सबसे ज़्यादा इन्हीं से रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है। तो एक वीडियो में हम नाउन नहीं करेंगे, नाउन करेंगे लेकिन नाउन से रिलेटेड रूल्स को करेंगे, नाउन को हाथ नहीं लगाएंगे कि हम प्रॉपर नाउन, मटेरियल नाउन, ये तो सारे बच्चे आज से बचपन से यही चीज़ सीखते आए हैं। किसी टीचर को कुछ नहीं आता उसको नाउन जरूर आता होगा, वो नाउन सिखा के चला जाता है, तो बच्चों को नाउन के बारे में ऑलमोस्ट ऑल पता ही रहता है, ठीक है। लेकिन हम उस नाउन से रिलेटेड रूल को पढ़ेंगे कि नाउन से पहले क्या आता है। आपको एक रूल तो जैसे मैं इसमें एक आ, मैंने आप जो मेरे पीछे आप स्लाइड देख रहे हो इसमें स्पॉटिंग द एरर्स हैं, ठीक है। स्पॉटिंग द एरर्स के बाद हम क्या करेंगे, कोशिश करेंगे कि हम <clears throat> हम इसको कवर अप करके इनमें रूल्स को फाइंड आउट करें और अलग से भी हम एक रूल्स को भी फाइंड आउट करेंगे, अलग से भी हमारे टॉपिक के रूल को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। प्रीपोजिशन इसलिए सेलेक्टेड टारगेट है मेरा क्योंकि प्रीपोजिशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, चाहे वो बिटवीन हो चाहे अमंग हो, यानी प्लेस, टाइम, डायरेक्शन से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस उसी में से पूछे जाते हैं। क्लॉज में भी काफी ज्यादा उसमें से आता है ना, आपने नोटिस किया होगा, तो उसको मैंने पहले उठा लिया, ठीक है। पढ़ आपने सभी ने रखा है, लेकिन उसको एक बार रिवाइज करने में हमारा कुछ नहीं जाता, उसको क्विकली हम लोग एक या दो क्लासेस में रिवाइज करके उसको धो देंगे, ठीक है। तो ऐसे ऐसे टॉपिक मैं पहले उठा लेता हूँ जिसके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। चलें, टाइम को ज़्यादा खराब नहीं करते हैं। <clears throat> टेस्ट आपके नज़दीक आ गए हैं, फोकस आप स्टडीज़ पे कर ही रहे होंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ अपनी हेल्थ पर ज़रूर फोकस कीजिए, ताकि अगर आप फिट रहेंगे तभी आप अपना एग्जाम में हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। अगर आप हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट की तैयारी करते हैं तो आप दे पाते हैं सिर्फ हंड्रेड हंड्रेड परसेंट, है ना। और जो बच्चा दे ही रहा है हंड्रेड परसेंट वो तो अस्सी परसेंट पे ही अटक जाएगा। तो we have to target for above two hundred marks, we are targeting for above two hundred marks. हम कितने के लिए टारगेट कर रहे हैं? दो सौ से ज्यादा के लिए, दो सौ से नीचे के लिए टारगेट हम लोग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलें फिर हम लोग अपने क्वेश्चन पेपर पर। तो हमारे पास कुछ स्पॉटिंग द एरर्स हैं। एक एक क्वेश्चन को मैं आपको एक एक सेकंड का टाइम भी दूंगा, एक एक सेकंड का तो नहीं, दस सेकंड का मैं आपको टाइम दूंगा, ठीक है। तो आप इनको सॉल्व कीजिए अपने उसमें, फिर मेरे उसमें देखेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, whatever one may say of him, no one dare call in question his honesty, his honesty of purpose, no error. No error का इशू ये होता है कि भैया अगर आपको लगता है कि कोई भी गलती नहीं है तो आप वहां पर क्या टिक कर देंगे, नो एरर टिक कर देंगे। क्या कर देंगे बच्चा, नो एरर टिक कर देंगे, ठीक है। चलिए करिए आप लोग, मैं आपको टाइम देता हूं, आप लोग पहले इसको सॉल्व करें, फिर मैं आप एक मिनट में मैं सॉल्व करता हूं इसको। जल्दी करें, बड़ा आसान सा है ये, इसमें कोई भी ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। मुझे लगता नहीं कि ज़्यादा आपको सोचने की आवश्यकता पड़ रही है, लेकिन जो नए जुड़े हैं, जिन बच्चों का बेस अभी कमज़ोर है, उन बच्चों को इस क्वेश्चन में ज़्यादा सोचना पड़ेगा। यहाँ से आपका टेस्ट भी हो जाएगा, यहाँ से आपका टेस्ट भी हो जाएगा। हम लोग अगर आप, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप भी अपनी मेहनत को जोर शोर डबल कर दीजिए, ट्रिपल कर दीजिए। हम्म, whatever one may say of him, no one dare. Main word क्या है यहाँ? डेयर। क्या है मेन वर्ड? डेयर। मैं एक पेज खोल लूं, एक पेज खोल लूं मेरे दोस्तों, लाल पेन के से ही हम लोग करें, ठीक है। देखिए डेयर के बारे में आपने सुना होगा, डेयर क्या है? एक मॉडल, ये भी सुना होगा। और डेयर का ये एक बेसिक क्या फंडामेंटल क्या होता है कि ये हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी यूज होता है और ये मेन वर्ब के रूप में भी यूज होता है। समझे आप मेरी बात को? जहां डेयर मेन वर्ब के रूप में यूज हो जाए उसके बाद टू आना लाजमी होता है। क्या आना लाजमी होता है? टू आना लाजमी होता है। तो अब एक बार स्लाइड पे चले, डेयर का आपको समझ में आ गया। तो यहां क्या आ सकता है? Whatever one may say of him, no one dare call in question of his honesty of purpose. यहां वन किसको डिनोट कर रहा है? सिंगुलर। वन क्या है यहां? सिंगुलर। मे क्या है? मॉडल। तो वर्ब कैसा आया हुआ है? सिंगुलर। इस पे डिपेंड है, यानी ये, ये तो चीज सही है, ठीक है, ये चीज तो हमारी सही है, इसमें हमारी कोई गलती नजर नहीं आ रही। No one dare call in question, मैंने आपको डेयर का रूल बता दिया, तो अब यहां फाइंड आउट करके दिखाओ मिस्टेक। तो यहां क्या आ जाएगा, जब ये सिंगुलर है, ये सिंगुलर है, ये आपका मॉडल है, इसके बाद नो वन आ गया, यहां पर भी सिंगुलर आ रहा है, तो भैया यहां पर डेयर, डेयर कैसे हो जाएगा? डेयर्स नहीं हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहां? डेयर्स। हम कहते हैं, हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पे चलें, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पे अगर हम लोग चलें तो भाई एक बात बताओ ना, वो कहता है कि सिंगुलर नाउन के ना, सिंगुलर वर्ब के साथ सिंगुलर नाउन फॉलो अप होता है, होता है कि नहीं भाई?
एक वचन। क्या है ये? एक वचन। तो यहाँ डेयर्स आ गया और डेयर्स के बाद ये रूल को फॉलो करते हुए यहाँ पर ये एज अ मेन वर्ब का काम कर रहा है, तो यहाँ क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा? Whatever one may say of him, no one dares to call in question his honesty of purpose. ये आपका फ्रेजल वर्ब है। ये क्या है बच्चे? कॉल इन, ये आपका एक फ्रेजल वर्ब है, यानी उंगली उठाना। क्या है? उंगली उठाना। किसी पे क्या उठाना मेरे बच्चे? उंगली उठाना। ठीक है, आ गया समझ में? आ गया कि नहीं? चेक करेंगे, मैंने आंसर शीट भी बना रखी है, उसमें चेक करेंगे, नहीं तो आप पहले ही दूसरों के आंसर देख लोगे। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, एक दो क्वेश्चन करके फिर चेक करते हैं हम लोग। ठीक है, the police asked each of us about our movements on the night of the crime. ये क्या कहता है, देखिए ध्यान से इसको। The police asked each of us about our movements on the night of the crime. क्या कहता है ये? देखिए, फाइंड आउट कीजिए आंसर इसका। क्या होगा इसमें, क्या होगा मेरे बच्चों इसमें? यहां पर भी वही रूल फॉलो अप कर दीजिए, समझा दूं मैं, हो गया होगा आपका। चलिए, सब्जेक्ट वर्ब की अगर हम बात करें, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की बात करें, तो अभी एक चंद मिनट पहले मैंने लिखा था कि subject should be according to verb होना चाहिए कि नहीं। अगर ये सिंगुलर है तो ये सिंगुलर, ये प्लूरल है तो ये प्लूरल होता है कि नहीं मेरे बच्चों? होता है ना। तो देखो, the police asked, police singular है, ठीक है, ये फॉलो अप कर रहा है, यहां कोई गलती है नहीं, ठीक है। ईच ऑफ अस, कितनों से? ईच ऑफ अस, यहां अस नहीं है, यहां पर ईच भी, ईच ऑफ भी लगाया गया है, यहां सिर्फ अस नहीं है। ध्यान देना, मैं फिर से आपको बता देता हूं। The police asked us about our movements होता तो वो सही होता। क्या होता? अगर ये ईच ऑफ अस हटता तो अस यहां पर होता। The police asked us about our movements, us about our movements होता तो यहां पर अवर बिल्कुल सही था। यहां क्या था बच्चे? अवर बिल्कुल सही था। लेकिन अब यहां पर क्या आ गया? ईच ऑफ आ गया। और ईच ऑफ क्या है? सिंगुलर। क्या है मेरे बच्चे? सिंगुलर। और अवर किसको डिनोट करता है? प्लूरल को। तो यहां अवर क्यों आया मेरे भाई? क्यों आया अवर यहां पर? यहां पर क्या आना चाहिए? अबाउट हिज मूवमेंट। क्या आना चाहिए? अबाउट हिज मूवमेंट। क्या आना चाहिए मेरे बच्चे? अबाउट हिज मूवमेंट। यानी क्या हो जाएगा ये? ये क्या हो जाएगा?
ये क्या हो जाएगा? देखें देखें एक बार इस सेंटेंस को बना के। हाँ मेरे यार, मेरे दोस्तों, चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा। The police asked each of us about his movements, यानी हर किसी से पूछा है, यानी एक एक को बुला के पूछा है ना, तो यहाँ क्या हो जाएगा? हिज हो जाएगा। चलो आंसर को चेक कर लें। पहला देखो डेयर, ये वाला याद रख लो, ये वाला फॉर्मूला याद रख लो। डेयर, डेयर के अगर मेन वर्ब की तरह यूज हुआ है तो उसमें टू और टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये तो सबको, सबको पता है, ये तो सबको पता है कि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बेयर इन्फिनेटिव। मेरे बच्चे क्या? बेयर इन्फिनेटिव। और बेयर इन्फिनेटिव का रूल क्या है? बेयर इन्फिनेटिव का रूल क्या है? Two plus, two plus verb की फर्स्ट फॉर्म, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। दूसरा देखो ईच ऑफ अस सिंगुलर हो गया ना, तो यहाँ पर हिज आएगा, या तो ही आ सकता है या हिम आ सकता है, हिज आ सकता है, और वहां पर, आ, उसके अकॉर्डिंग चल रहा है तो क्या आ जाएगा? हिज आ जाएगा। क्या आ जाएगा? हिज आ जाएगा। ठीक है, चलो थर्ड पे देखो, never before have the achievements of technology so conspicuous as today when man has set his foot on the moon. ये क्या कहता है? Never before have the achievements of technology so conspicuous as today when man has set his foot on the moon. No error, लगाओ इस पे निशाना, लगाओ खींच कर इस पे निशाना है एक। क्या है यहाँ? यहाँ पर नेवर बिफोर दे रखा है, नेवर बिफोर दे रखा है। ये क्या कहता है? Never before have the achievements of technology. तो क्या आ जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? इसमें आंसर आ जाएगा ए। क्या आ जाएगा? ए। इसका एक रूल होता है, ध्यान से सुनो, इसका एक रूल होता है। नु-, रूल क्या कहता है कि जहां नेवर आ जाए, क्या आ जाए मेरे बच्चे? जहां क्या आ जाए? नेवर आ जाए, उसके बाद क्या फॉलो होता है? उसके बाद हमेशा हेल्पिंग वर्ब फॉलो होता है। और हेल्पिंग वर्ब क्या है? ये, ये वाला फॉर्मूला याद कर लो मेरे बच्चों, ये वाला, यानी जहां किसी सेंटेंस में नेवर आ जाए उसके बाद एक हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद एक सब्जेक्ट, उसके बाद मेन वर्ब और उसके बाद एक ऑब्जेक्ट। क्या है ये? ये वाला फॉर्मूला है आपका कि नेवर आ गया, नेवर के साथ एक हेल्पिंग वर्ब आएगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद एक सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद एक मेन वर्ब आएगा और मेन वर्ब के बाद क्या होगा? ऑब्जेक्ट आएगा। अब देखो एक बार, एक बार देखो, एक बार देखो, नेवर था, नेवर आ गया, नेवर के बाद हेल्पिंग वर्ब है क्या? हेल्पिंग वर्ब नहीं है ना, तो यहाँ क्या आ जाएगा? एक हेल्पिंग वर्ब आ जाएगा। क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? एक हेल्पिंग वर्ब आ जाएगा। और यहाँ हेल्पिंग वर्ब आ गया अकॉर्डिंग टू द रूल, किसके according? Never plus helping verb plus subject plus main verb. तो यहाँ पर एक और चीज आ जाएगी, वो क्या आ जाएगी? Never before have the achievements of technology. अब इसको पूरा करने के लिए अचीवमेंट्स ऑफ टेक्नोलॉजी क्या आ जाएगा यहाँ पर? इसके बाद बीन आ जाएगा मेरे बच्चे। क्या आ जाएगा? बीन। क्या आ जाएगा? बीन। क्योंकि यहाँ पर हैव लगा है ना, ध्यान तो दो ना यार, आपको टेंस नहीं पता क्या? आपको क्या नहीं पता मुझे ये बताओ, आपको क्या नहीं पता? देखो फिर से समझाता हूं ये क्वेश्चन मैं आपको। रूल याद हो गया, नेवर जहां पर आ जाए, नेवर जहां पर आ जाए उसके बाद क्या करोगे? Helping verb. क्या यहां पर हेल्पिंग वर्ब है? है क्या? नहीं है ना, तो सीधी सी बात है यहां एक हेल्पिंग वर्ब लगा दो, डज, did, जो भी आपका डज आ रहा है, ठीक है। अब उसके बाद पढ़ो क्या है, have they रखा है, जहां have आ जाता है यानी ये किसमें बन गया? प्रेजेंट परफेक्ट में बन गया। और रूल क्या कहता है, इसमें have आ जाता है तो क्या जुड़ता है? बीन जुड़ता है। क्या इसमें सेंटेंस में कहीं बीन है? नहीं ना। अब इसका सब्जेक्ट पकड़ो, have the achievements of किसका? टेक्नोलॉजी, यानी किसके अचीवमेंट्स की बात चल रही है? टेक्नोलॉजी की। टेक्नोलॉजी क्या है यहाँ? सब्जेक्ट, यहाँ क्या आ जाएगा? बीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? बीन आ जाएगा। ये क्या कहता है? Never before have the achievements of technology been so conspicuous as today when man has set his foot on the moon, no error. ठीक है, समझ में आ गया? चलिए आ गया ना। चलो चौथा पकड़ो आप, चौथे वाला करो, मैं इतने ही मिटाता हूं, आप चौथे वाला करो, चौथे वाला मैं पढ़ता हूं। चौथा क्या कहता है? In a fit of temper he tore up a sweet letter which his wife had written to him. बड़ा अच्छा, बड़ा अच्छा, मतलब इतना प्यारा क्वेश्चन अगर आपको exam में आ जाए you will get confused. <laughs> इतने प्यारे क्वेश्चन अगर exam में आ जाएं एवरीबॉडी will get confuse, है ना। चलिए देखिए इसका फाइंड आउट कीजिए क्या होना चाहिए इसका। In a fit of temper he tore up a sweet letter which his wife had written to him. देखिए ध्यान से, ध्यान से देखें तो अगर हम ये क्या कहता है, एक आर्टिकल आपने पढ़े हुए हैं ना, आर्टिकल आपने पढ़े हुए हैं ना, आर्टिकल में दो आर्टिकल होते हैं, कौन से? इनडेफिनेट और डेफिनेट होते हैं। ज्यादा टाइम नहीं लेंगे हम लोग, रूल्स समझाता चलूंगा, मुझे पता है आप लोगों को नए रूल्स देखने को मिलेंगे इसमें। इनडेफिनेट कौन से होते हैं? ए और एन, और डेफिनेट कौन से होते हैं? द। ए और एन कब हम इनडेफिनेट क्यों बोलते हैं? जब हमें किसी भी चीज के बारे में पता ना हो, किसी भी चीज के बारे में पता ना हो। और डेफिनेट कब बोलते हैं हम? जब हमारे पास उसके लिए प्रॉपर इंफॉर्मेशन सेंटेंस में गिवन हो, यानी कहने का मतलब है हमें उसके बारे में पता हो और इसमें हमारे पास प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। जब नहीं है तो हम उसे क्या कहते हैं? इनडेफिनेट। और जब होती है इंफॉर्मेशन तो उसे क्या कहते हैं मेरे बच्चों? डेफिनेट, है ना। समझ में आ गया। अब यहां देखो, in a fit of temper he tore up a sweet letter, ऐसा स्वीट लेटर, इतना प्यारा खत जो किसने लिखा था? Which his wife had written to him. यानी हमारे पास इंफॉर्मेशन है कि नहीं है, बताओ मुझे। अब हमारे पास इंफॉर्मेशन है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो यहां पर ए किसकी जगह रिप्लेस हो जाएगा? द से रिप्लेस हो जाएगा। ए किससे रिप्लेस हो जाएगा? द से रिप्लेस हो जाएगा। आया समझ में?
आ रहा है कि नहीं समझ में? मजा आ रहा होगा ना आज की क्लास में तो? बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ तक मुझे आपकी आवाज सुनाई दे जाती है। ए की जगह क्या आ गया? द आ गया। क्या आ गया? ए की जगह द आ गया। हो गया ये वाला। चलें आगे, चलो पांचवा पढ़ो आप लोग, पांचवा पढ़ो। All one can gather from the children are that there was a loud noise and smoke, no error. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। All one can gather from the children are that there was a loud noise and smoke. Subject verb agreement rule लगाओ यहाँ, मैंने इतनी हिंट दे दी आपको। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल लगाओ यहाँ। कैमरा जो है वो बिल्कुल ब्लैक बोर्ड पे फेमस होता है, मतलब फोकस होता है इस स्मार्ट बोर्ड पे। मैं साइड में थोड़ा सा क्या खड़ा हो जाऊं, मैं दिखना ही बंद हो जाता हूं, है ना मेरे बच्चों। तो लगाओ इस पे निशाना। All one can gather from the children, all one can gather from the children are that there was allowed. अब यहां देखो ऑल दे रखा है, वन दे रखा है, कैन दे रखा है, गैदर दे रखा है, यानी ये रूल फॉलो हो रहा है, यानी ये सिंगुलर हो गया, गैदर सिंगुलर हो गया, कैन मॉडल हो गया, फर्स्ट फॉर्म आ गई गैदर, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई, तो ये ये तो आपका सही है बिल्कुल, यहां तो कोई गड़बड़ है नहीं। From the children are that there was a loud noise and smoke. अब ये क्या कहता है, there was a loud, a loud यानी लाउड नॉइज भी सिंगुलर हो गया और स्मोक भी सिंगुलर हो गया। और भैया हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट क्या कहता है कि अगर सिंगुलर वर्ब है तो सिंगुलर नाउन होगा, और अगर प्लूरल वर्ब है तो प्लूरल नाउन होगा। तो भाई यहां आर कैसे आ गया? आया समझ में? यहां आर कैसे आ गया? इसको किससे रिप्लेस कर दोगे? इससे रिप्लेस कर दोगे। किससे रिप्लेस कर दोगे मेरे बच्चे? इससे रिप्लेस कर दोगे। आया समझ में? आया समझ में? क्या मजा आ गया ना? ये क्वेश्चन भी अच्छा था, ये क्वेश्चन भी अच्छा था, था कि नहीं था बता दो जरा। यहां क्या आ गया? आर की जगह इज आ गया। क्या कहता है ये? All one can gather from the children is that there was allowed. चलें एक बार आंसर पे। द स्वीट लेटर हो गया था, आर इज ऑल, ये आ गया। अच्छा एक रूल और याद कर लो, अगर ऑल जो है ना वो अगर काउंटेबल नाउन है, अगर वो काउंटेबल नाउन है तो भैया एक चीज आप याद करेंगे, उसके काउंटेबल अगर वो गिन सकते हो आप, यानी वो गिन सकते हो, तो उसके बाद प्लूरल नाउन आएगा और उसके बाद प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा? अगर काउंटेबल है। अगर वो अनकाउंटेबल है तो सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब, यानी सिंगुलर नाउन आएगा, उसको फॉलो अप कौन करेगा? सिंगुलर वर्ब फॉलो करेगा। ये कब होता है? ऑल, अगर सेंटेंस में ऑल यूज हो रखा है, देखो ध्यान से मैं बताता हूं आपको, देखो यहां पर क्या है, ऑल वन कैन गैदर, ये क्या कहता है? All one can gather, all आ गया, सभी हो गया, लेकिन यहां पर वन था, वो काउंटेबल था, प्लूरल, प्लूरल वर्ब, और अगर अनकाउंटेबल होगा तो क्या आ जाएगा? सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब। ये दो चीज आपको याद रखनी है। अगर ऑल किसी सेंटेंस में यूज हो और अगर वो काउंटेबल हो तो प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब, और अगर वो अनकाउंटेबल हो सेंटेंस में तो सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब हो जाएगा। ये हो जाएगा क्या ये मेरे भैया? हो जाएगा ना? चलें नेक्स्ट पे।
चलो नेक्स्ट पे आओ। Nowadays several plastic products are superior to similar products made of rubber. क्या आएगा? Nowadays several plastic products are, आज, आज के क्वेश्चन अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं ना। Nowadays several plastic products are superior to similar products made of rubber. क्या आएगा यहां पर? देखिए, सोचिए, थोड़ा दिमाग लगाओ। लगा लिया दिमाग? अच्छा, मुझे तो कई बच्चों की ये आवाज सुनाई दे रही है, मतलब कैमरे से जो आवाज आ रही है वो ये आ रही है कि सर टू की जगह then लगा दो। भाई ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया। सुपीरियर का रूल ही क्या है, अगर कहीं सुपीरियर वर्ड आता है तो भैया उसके साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। सुपीरियर के साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। ठीक है, चलिए मैं बताऊंगा उसका रूल, उसका बताऊंगा। अगर ये गलती नहीं तो और क्या गलती रह गई। चलिए मैं एक चीज बताता हूं आपको, एक एग्जाम्पल देता हूं। देखो यहां लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल, ये हमारी एक ब्लैंक स्लाइड है, यहां हम लोग एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल ये है, आपने एक टेबल बनाई, वो टेबल किससे बनी है? वुड से। ठीक है, टेबल किससे बनी? वुड से। और वुड से क्या बनती है? टेबल। यानी ये दोनों क्या है? इरिवर्सिबल, सॉरी रिवर्सिबल। दोनों क्या है? रिवर्सिबल। कैसे हैं दोनों? रिवर्सिबल। यानी ये रिएक्शन कैसी है, इसको केमिस्ट्री की भाषा में समझाऊं तो रिवर्सिबल। अगर इस टेबल को तोड़ दूं मैं तो सीधी सी बात है ना, अगर मैंने उसको तोड़ वोड़ दिया, सब डिस्ट्रॉय कर दिया, तो किसमें तब्दील हो जाएगा वापस? वुड में। और चूंकि वुड को शेप देकर मैंने टेबल बनाया तो वो ऑलरेडी रिवर्सिबल हो गया, है ना। लेकिन अब मैं दूसरा एग्जांपल देता हूं। मैंने दूध से दही तो बना दी, क्या दही से दूध बन सकता है? मैंने दूध से दही तो बना दी, लेकिन क्या दही से दूध बन सकता है क्या मेरे बच्चों? तो ये कैसी रिएक्शन हुई? इरिवर्सिबल रिएक्शन। कैसी रिएक्शन हुई ये? Irreversible reaction. तो अब देखो आंसर इसका फाइंड आउट करो थोड़ा सा। यहां क्या दे रखा है? मेड ऑफ रबर, और आना क्या चाहिए? आना क्या चाहिए? मेड फ्रॉम रबर। क्या आना चाहिए मेरे बच्चों? मेड फ्रॉम रबर, क्योंकि ये जो रबर है ना, इससे ये प्रोडक्ट बने हैं प्लास्टिक प्रोडक्ट्स, और ये इरिवर्सिबल रिएक्शन है। कैसी? अगर रिव-, अ, इसको याद कर लीजिएगा, अगर रिएक्शन रिवर्सिबल है, अगर रिएक्शन रिवर्सिबल है तो तो ऑफ का इस्तेमाल, किसका? ऑफ का इस्तेमाल। और अगर रिएक्शन इरिवर्सिबल है, कहने का मतलब है कि अब उससे वापस उसको चेंज नहीं किया जा सकता जो ऑलरेडी बन गया है, तो फ्रॉम आ जाएगा। क्या आ जाएगा? तो फ्रॉम आ जाएगा। यानी ये इरिवर्सिबल, और ये रिवर्सिबल हो जाएगा, हो जाएगा। चेक कर ले आंसर, बिल्कुल मेड फ्रॉम आ जाएगा मेरे बच्चे। ये देखो, और अच्छा एक याद कर लो, सुपीरियर के साथ टू मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। एक याद कर लो, जहां सेवरल आ जाए ना, क्या आ जाए, जहां सेवरल आ जाए उसके तुरंत बाद क्या आता है, प्लूरल नाउन आता है और प्लूरल वर्ब आता है। ये चीज तो आपको ऑलरेडी याद होगी है ना, लेकिन ये वर्ड्स के साथ जो स्पेसिफिक वर्ड्स के साथ याद करने वाली चीज है उसको याद करो। क्या कि जहां सेवरल आ गया वहीं पर प्लूरल नाउन आ जाएगा और वहीं पर क्या आ जाएगा, प्लूरल वर्ब आ जाएगा। चले नेक्स्ट पे, इसको मिटा देता हूं, आप सोचो नेक्स्ट वाला आपको दिख तो रहा ही होगा, सोचो इतने। तो यहां क्या आ गया, सुपीरियर टू, यहां आ गया इसकी जगह फ्रॉम, क्या आ गया फ्रॉम, और आर की जगह क्या आ गया, इज आ गया। ठीक है, चलो। With a lot of persuasion, Sandeep was able to get the professor agree to review his article. With a lot of persuasion, Sandeep was able to get the professor agree to review his article. बनाइए इसका आप लोग। With a lot of persuasion, यानी बहुत सारे, मतलब इतनी सारी, मतलब उसने विनती करी उससे। Sandeep was able to get, यानी संदीप बहुत आसानी से उसने मना लिया प्रोफेसर को टू रिव्यू हिज आर्टिकल, यानी किस लिए मंगवा, म-, मनवा लिया उसने कि उसका जो आर्टिकल है उसको रिव्यू कर सकें। With a lot of persuasion Sandeep was able to get the professor agree to review his article. बनाओ इसका, बनाओ इसका। चलें, चलो देखो यहां पर गेट के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा गेट के साथ? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। यानी वहां जो, वहां जो देखो ध्यान से, वहां जो एग्री है, यहां पर क्या कह रहा है, with a lot of persuasion Sandeep was able, ये रूल होते हैं जो आपको याद करने हैं, was able to get, get the professor to do this, यानी यहां पर जो गेट है ना, इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना है आपको। गेट के साथ किसकी इस्तेमाल करना है? वर्ब की थर्ड फॉर्म का। और यहाँ फॉर्म कौन सी दे रखी है? फर्स्ट फॉर्म। कौन सी दे रखी है ये? फर्स्ट फॉर्म। तो क्या आ जाएगा? एग्रीड आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एग्रीड आ जाएगा। With a lot of persuasion Sandeep was able to get the professor agreed to review his article, यानी उन, उन्होंने फाइनली उसको मना लिया। क्या कर लिया उन्होंने? उसको फाइनली मना लिया। हो जाएगा ये वाला। चले नेक्स्ट पे, चले नेक्स्ट पे, इसको उठा दे थोड़ा सा ऊपर। तो चलो ये देखो, आफ्टर टॉयलिंग, इसको मिटा देते हैं। चलो आफ्टर टॉयलिंग, यहां पर एग्रीड आ जाएगा। After toiling very hard over a long period he found he had hardly made no profit at all. बनाओ इसका, क्या बनाओगे? अगर आपको हार्डली के बारे में सब कुछ पता है तो आप इसका इजीली बना लोगे, अगर आपको हार्डली के बारे में नहीं पता तो आप नहीं बना पाओगे। बनाओ इसका। After toiling very hard over a long period he founded he had hardly made no profit at all. सारा सेंटेंस ऊपर से लेकर नीचे तक को अगर देखें, after toiling very hard over a long period, over लगा है, लॉन्ग पीरियड दे रहा है, टॉयलिंग दे रहा है, वर्ब की third form, fourth form V one plus I N G वाली, V one plus I N G, तो ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है। He found he had hardly, he found he had hardly, अब इस्तेमाल किसका हुआ है? हार्डली का। किसका? हार्डली का। तो बच्चे तो क्या है हार्डली इटसेल्फ क्या है मेरे बच्चे? नेगेटिव वर्ड है। हार्डली इटसेल्फ क्या है? नेगेटिव वर्ड है। और याद रखो, याद क्या रखना है इसमें कि जहां हार्डली इस्तेमाल हो जाए वहां नो not का इस्तेमाल नहीं होता। जहां हार्डली इस्तेमाल हो जाए वहां नो not का इस्तेमाल नहीं होता। तो यहां नो क्यों लगा रखा है? इसको रिमूव कर दो ना, इसको रिमूव कर दो। After toiling very hard over a long period he found he had hardly made profit at all. उसको लगा कि उसने बहुत कम ही प्रॉफिट बनाया है। क्या यही है? हार्डली is negative है ना। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं। दस ही कर ले, पूरे पंद्रह करें। चलो, no girl in the troupe is so sprightly as your daughter. ये कहता है no girl in the troupe is so sprightly as your daughter, no error. बनाओ इसमें, no girl in the troupe is so sprightly as your daughter. बनाओ बनाओ। ये क्या कह रहा है यहां पर? No girl in the troupe, troupe है ना, क्या कह रहा है मेरे बच्चे यहां पर? ट्रूप कह रहा है। तो देखो यहां पर क्या आ जाएगा, यहां क्या इसमें गड़बड़ है? नो अदर, ये क्या कहता है देखो, ये मैं आपको पूरा बताता हूं। ये देखो यहां पर क्या आ जाएगा मेरे बच्चे, ए में गलती है, ए में गलती, और गलती क्या है? इंस्टेड ऑफ नंबर, यानी कहने का क्या मतलब है, नो अदर इंस्टेड ऑफ। यहां पर क्या आएगा, ये जो गर्ल है ना मेरे बच्चे, इससे पहले क्या आ जाएगा, इन नो अदर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? नो अदर आ जाएगा। मैं बताता हूं क्यों, क्योंकि ये सेंटेंस क्या कह रहा है, so sprightly as your daughter. क्या कह रहा है? एज योर डॉटर। तो ये किसका सेंटेंस है? स्प्राइटली क्या है? स्प्राइटली ये किसको बनाता है? ये बनाता है पॉजिटिव डिग्री। आपने एडजेक्टिव पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? तो ये किस डिग्री का है? पॉजिटिव डिग्री का। किस डिग्री का है ये? पॉजिटिव डिग्री का। तो यहां पर जो है ना ये सो एज, देखो वहां पर देखो दे रखा है मैंने बड़े क्लियर आपको, सो एज, सो एज, एज किसको दर्शाता है? पॉजिटिव डिग्री को। तो यानी ये पॉजिटिव डिग्री का रूल है कि नो अदर आना चाहिए। क्या आना चाहिए? नो अदर। क्या आना चाहिए? No other. No other girl in the troupe is so sprightly as your daughter, यानी तुम्हारी बेटी को छोड़कर ऐसी कोई भी लड़की इस ग्रुप में नहीं है जो स्प्राइटली यानी बहुत ज्यादा एनर्जेटिक हो, है ना, बहुत ज्यादा क्या हो बच्चे, एनर्जेटिक हो। नेक्स्ट देखें, no sooner the bell rang than there was a scramble for getting out of the theatre. ये कहता है no sooner the bell rang than there was a scramble. यहाँ नो ऐसे वाले वर्ड आते हैं ना, तो इसमें नो सूनर के रूल्स को देखा करो। क्या देखा करो? नो सूनर के रूल को फॉलो अप किया करो, करो फॉलो इसको। नो सूनर जहां आता है वहां क्या आता है? नो सूनर जहां आता है वहां क्या आता है? बनाओ बेटे, देखो देखो अगर नो सूनर आ जाए तो वो फॉलो किसको करता है? वो फॉलो करता है देन को। क्या ये सही है? क्या ये सही है? देखो no sooner the bell rang than there was a scramble, ये तो सही है, ये तो सही है, यहाँ देन भी फॉलो हो रखा है। अब बताओ, अब बताओ, no sooner the bell rang than there was a scramble for getting out of the theatre, for getting out of the theatre. देखो एक चीज याद कर लो, ये नो सूनर देन वाला मैंने रूल बता दिया, दूसरा रूल याद करो। दूसरा रूल क्या कहता है? नो सूनर जहां आ जाए उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, प्लस आपका सब्जेक्ट आता है, प्लस मेन वर्ब आती है, है ना, उसके बाद ऑब्जेक्ट वगैरह। तो जहां पर आपका देखोगे ना नो सूनर, जैसे ही आप देखोगे ना कि नो सूनर देन, तो ये आपने पहली चीज नोट करी, ये आपने क्या किया, पहली चीज नोट करी। अब दूसरी चीज नोट करने वाली क्या थी कि जहां नो सूनर आ जाए उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आता है कि नहीं आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है कि नहीं आता। देखो ना मेरे बच्चे, हेल्पिंग वर्ब क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब, और यहां पर क्या है, वॉज, यानी ये बात कर रहा है पास्ट इंडेफिनिट की, पास्ट की बात कर रहा है, तो यानी यहां पर क्या आ जाएगा, डिड आ जाएगा। नो सूनर, यहाँ हेल्पिंग वर्ब नहीं है ना, और रूल क्या कहता है, no sooner plus helping verb, no sooner plus helping verb. No sooner did the bell rang than there was a scramble for getting out of the theatre. आ गया समझ में, आ गया समझ में। नेक्स्ट देखें, the number of homeless villager looking for a property is an immediate and top priority of the government. इसको हम बाद में कर लेंगे, <clears throat> जो हमारे <clears throat> 11 12 13 14 15 है, इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड में जोड़ दूंगा, इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड में जोड़ दूंगा। अभी हम हाफ एन आवर की वीडियो रखते हैं, अभी हम हाफ एन आवर की वीडियो रखते हैं, ठीक है। इसको फिर दूसरी वीडियो में जोड़कर मैं बना दूंगा, थोड़ा सा टाइम लंबा हो गया, अगले वीडियो में हम लोग टाइम को शॉर्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, टाइम को शॉर्ट कर देंगे। बाकी अगर आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया तो आप अपने आंसर भी तैयार रखना, आप अपने आंसर तैयार रखना, इसको जोड़कर, उसको जोड़कर फिर आगे वीडियो को और बड़ा बना लेंगे। समझ में आ गया? तो मैं आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। अगली वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक जय हिंद, जय भारत।